प्यारे छात्रों, चलिए हम लोग क्लास नाइन्थ क्लास की सीबीएसई NCERT मैथ से एक्सरसाइज 1.2 का सॉल्यूशन देखते हैं। प्यारे बच्चों, हम लोग जैसा कि पिछले क्लास में एक्सरसाइज 1.1 के बारे में पढ़ा था, या इसके पिछले क्लास में इरेशनल नंबर को हम लोग रिप्रेजेंट करना सीखा था नंबर लाइन पे, तो उसके आगे हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो एक्सरसाइज 1.2 का जो पहला क्वेश्चन है ये बोल रहा है राइट ट्रू और फॉल्स गिव रीजन, यानी कि उसका ट्रू होगा कि फॉल्स होगा। जो पहला का सवाल है एक्सरसाइज 1.2 का नाइन्थ क्लास के NCERT मैथ का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि ट्रू और फॉल्स आप बताइए और अपने स्टेटमेंट का, अपना स्टेटमेंट दीजिए उसका, यानी कि रीजन बताइए। पहला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, every irrational number is real number. बोला जा रहा है कि एवरी इरेशनल नंबर जो होता है वो रियल नंबर होता है। तो हम लोग जानते हैं कि इरेशनल नंबर क्या होता है, तो जिसको p by Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता। प्यारे बच्चों, जिसको p by Q के रूप में नहीं लिख सकते हैं उसको हम लोग बोल सकते हैं कि इरेशनल नंबर है। जैसे कि प्यारे बच्चों एग्जांपल लेते हैं, रूट टू एक इरेशनल नंबर है। प्यारे बच्चों क्यों है इरेशनल नंबर? इसलिए इरेशनल नंबर है क्योंकि इसे p by Q के रूप में नहीं लिखा जा सकता है, या बोले तो रूट टू का पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकल सकता है, पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकल सकता है। इसलिए प्यारे बच्चों ये क्या है, इरेशनल नंबर है। बोला जा रहा है हमें क्वेश्चन में कि every irrational number is real number, यानी कि सभी जो इरेशनल नंबर होते हैं वो रियल होते हैं। तो प्यारे बच्चों रियल का नंबर, रियल नंबर का डेफिनेशन ये होता है कि वैसा नंबर, रियल नंबर का मतलब वैसा नंबर जो कॉम्बिनेशन हो। कॉम्बिनेशन का मतलब प्यारे बच्चों, कॉम्बिनेशन का मतलब मिला हुआ हो रेशनल और इरेशनल के साथ, यानी कि रेशनल और इरेशनल दोनों को अगर मिला दिया जाए प्यारे बच्चों तो हम लोगों को मिलता है रियल। यानी कि रियल के अंदर, रियल के अंदर रेशनल आता है पूरा और इसके अंदर पूरा इरेशनल भी आता है।
तो प्यारे बच्चों, ये बोल रहा था क्वेश्चन कि every irrational number is real number, सभी इरेशनल नंबर रियल नंबर होते हैं। तो बिल्कुल करेक्ट है प्यारे बच्चों, क्योंकि रियल के अंदर ही रेशनल भी आता है और रियल के अंदर इरेशनल भी आता है। तो अगर यहाँ सवाल ऐसा रहता है every rational number is real, तब पर भी ट्रू होता प्यारे बच्चों। अगर every irrational number, irrational number is real number है तब पर भी प्यारे बच्चों ट्रू होगा। क्यों होगा ट्रू? क्योंकि real number is combination of rational and irrational. तो इसका आंसर करेंगे प्यारे बच्चों कि ये जो स्टेटमेंट है ये ट्रू है, और इसका रीजन देना है अपने स्टेटमेंट का, कैसे आप सही बोल रहे हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे since the real number is collection of, collection of rational number and irrational number. प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम लोगों का जो स्टेटमेंट हुआ वो ट्रू हुआ। क्यों ट्रू हुआ प्यारे बच्चों? क्योंकि जो रियल नंबर होता है वो कलेक्शन होता है किसका किसका, rational number and irrational number का। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। ये बोल रहे हैं प्यारे बच्चों, every point on the number line is of the form root m where m is a natural number. तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले हम लोग यहाँ ये समझेंगे कि क्या every point on the number line of the form of root m, यानी कि रूट एम को हम लोग हमेशा दिखा सकते हैं जहाँ एम क्या है, एक नेचुरल नंबर है। तो अगर प्यारे बच्चों अगर एम नेचुरल नंबर होगा तो सबसे पहले नेचुरल नंबर के बारे में पढ़ते हैं या जानते हैं कि प्यारे बच्चों नेचुरल क्या होता है। तो हम लोग पढ़े भी थे, अगर आप नहीं जानते हैं तो मेरे पीछे की वीडियोज को आप देखिए, NCERT की बुक से आ, नेचुरल नंबर, होल नंबर के बारे में बताया गया है। तो नेचुरल नंबर के बारे में आपको जानना चाहिए कि काउंटिंग नंबर को हम लोग नेचुरल नंबर कहते हैं। और प्यारे बच्चों, काउंटिंग कहाँ से स्टार्ट होता है? वन से। तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, E T C, यानी कि इनफाइनाइट तक हम लोग को जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं नेचुरल नंबर। प्यारे बच्चों, ये जो नेचुरल नंबर है, ये नेचुरल नंबर हम लोग काउंटिंग नंबर को बोलते हैं। Counting number is called natural number.
फिर सवाल क्या बोल रहा है, सवाल को हम दिखाते हैं। सवाल ये बोल रहा है every point on the number line is the form of root m. प्यारे बच्चों, रूट एम का मतलब ये हुआ कि जो नंबर होना चाहिए वो रूट में होना चाहिए, और रूट में कैसा नंबर होना चाहिए, तो जहाँ एम जो है नेचुरल नंबर होना चाहिए। प्यारे बच्चों, एम अगर नेचुरल नंबर है तो यहाँ पे एक हो सकता है, तो रूट एक का वैल्यू प्यारे बच्चों कितना हो जाएगा, एक। फिर अगर एम नेचुरल नंबर है तो यहाँ रूट के अंदर दो भी हो सकता है, तो यहाँ हो जाएगा रूट टू। चूंकि एम एक नेचुरल नंबर है तो नेचुरल नंबर में तो एक दो तीन चार पाँच ये सब सब आता है, तो यहाँ तीन भी हो सकता है, यानी कि रूट थ्री। ठीक है, आंसर होगा आगे रूट फोर होगा, और रूट फोर का जो वैल्यू होता है प्यारे बच्चों वो टू होता है, क्योंकि चार का पूरा पूरा स्क्वायर रूट निकल जाता है टू। फिर आगे बढ़ें तो पांच का, तो पांच का स्क्वायर रूट नहीं निकलता है पांच। तो प्यारे बच्चों, अगर हम लोग एम, एम के का मतलब क्या हुआ, सवाल बोला है कि where m is a natural number, यानी कि एम जो है एक नेचुरल नंबर है, और क्या आप अगर एम नेचुरल नंबर रहा तो रूट एम को आप नंबर लाइन पे सबको दिखा सकते हैं प्यारे बच्चों, तो आंसर होगा बिल्कुल ट्रू। क्यों? क्योंकि वन का जो रूट आएगा वन को भी हम लोग नंबर लाइन पे दिखा सकते हैं, रूट टू आएगा तो टू को भी हम लोग दिखा सकते हैं, तीन आएगा तो तीन को भी दिखा सकते हैं, क्योंकि हम लोग पिछले वीडियोज में, पिछले क्लास में इरेशनल नंबर, जैसे कि जिसका पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, जैसे root two, root three, root five, root seven, ये सबको भी हम लोग नंबर लाइन पे दिखा सकते हैं। तो यही वजह है कि इसका जो आंसर होगा वो बिल्कुल ट्रू होगा कि हम लोग रूट एम को, ये जो रूट एम है इसको भी हम लोग नंबर लाइन पे दिखा सकते हैं, जहां एम जो है नेचुरल नंबर रह सकता है। यानी कि एम अगर नेचुरल नंबर रहा तो हम लोग रूट एम को भी नंबर लाइन पे बिल्कुल अच्छे तरीके से दिखा सकते हैं। तो इसका आंसर होगा प्यारे बच्चों ट्रू। ट्रू क्यों ट्रू होगा, तो इसका आंसर हम लोग लिखेंगे सिंस रूट वन का वैल्यू होता है वन, फिर आगे बढ़ेंगे तो रूट टू दिखा दीजिएगा, फिर आगे बढ़ेंगे रूट थ्री, और फिर आगे बढ़ेंगे रूट फोर का मान ही होता है दो, तो बराबर करके दो लिख देंगे। Root five E T C are representing, representing on number line. क्यों प्यारे बच्चों, ये इसलिए सही हो रहा है क्योंकि हम लोग root one, two, root three, root four का मतलब दो, ये सबको हम लोग रिप्रेजेंटिंग कर सकते हैं क्योंकि हम लोग सीखे भी हुए हैं कि कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है इरेशनल नंबर को। चलिए तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। ये पहला का थर्ड है, every real number is irrational number. प्यारे बच्चों, every real number is irrational number. अब जरा अजीब सा क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है एवरी रियल नंबर। हम लोग सीखे कि रियल के अंदर कौन कौन सा आता है, रेशनल भी आता है और रियल के अंदर इरेशनल भी आता है। प्यारे बच्चों, आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो बोल रहा है every real is an irrational number, इसका मतलब हुआ कि सभी रियल जो होते हैं ना वो सिर्फ और सिर्फ इरेशनल ही होते हैं, रेशनल होंगे ही नहीं। तो क्या प्यारे बच्चों ऐसा होगा? नहीं होगा। इसका मतलब इसका जो कहना है, क्वेश्चन ये बोल रहा है कि जो भी रियल जितने भी हैं, मतलब कि एवरी रियल का मतलब ऑल रियल नंबर जो होते हैं वो सिर्फ इरेशनल होते हैं। लेकिन हम लोग क्या जानते हैं कि रियल नंबर जो होता है रेशनल नंबर और इरेशनल का कॉम्बिनेशन होता है। ठीक है, यानी एक रियल नंबर में रेशनल नंबर भी होता है, इरेशनल नंबर भी होता है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे बोला जा रहा है कि every real number is an irrational number, तो इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा फॉल्स, चूंकि सिंस अगर बात किया जाए तो एवरी रियल यानी कि वन क्या है, वन एक रियल है, रियल नंबर है एंड रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि इसको हम लोग पी बटा क्यू के रूप में दिखा सकते हैं। जबकि अगर बात रहा रूट टू, तो रूट टू भी रियल है, सब रियल है, लेकिन ये क्या है, तो इरेशनल नंबर है। ठीक है, तो आप चूंकि आप दिखा सकते हैं अपना स्टेटमेंट को, तो आप ऐसे भी लिख दीजिएगा कि वन जो है एक रियल है, वन जो है रियल है, लेकिन ये रेशनल नंबर है। रूट टू क्या है, रियल है, लेकिन ये इरेशनल नंबर है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो जितने भी सभी रियल नंबर होंगे वो एक इरेशनल ही नंबर होंगे, ऐसा नहीं है वो रेशनल भी हो सकते हैं।
तो प्यारे बच्चों यहाँ से हम लोग पहला का जितना भी क्वेश्चन दिया हुआ था, पहला का जितना भी क्वेश्चन दिया हुआ था यानी कि ट्रू और फॉल्स करना था और अपने स्टेटमेंट का रीजन देना था कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू बोल रहे हैं are the square root of all positive integer if not give an example of the square root of a number that is rational. बोला जा रहा है कि क्या जितने भी स्क्वायर रूट होते हैं ऑल पॉजिटिव नंबर के, वो सभी के सभी इरेशनल ही होते हैं। आपको अपने तरफ से एग्जाम्पल देना होगा ऐसा स्क्वायर रूट का जो रेशनल हो जाएंगे। तो प्यारे बच्चों चलिए हम लोग इसके क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन को पहले समझना होगा कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। तो क्वेश्चन प्यारे बच्चों ये बोल रहा है कि अगर कोई भी स्क्वायर रूट होगा, स्क्वायर रूट पॉजिटिव नंबर बोल रहे हैं, तो स्क्वायर रूट यहाँ पे क्या बोल रहा है किसका, तो positive number, P for positive N for number. बोल रहा है कि आप स्क्वायर रूट कीजिए पॉजिटिव नंबर का तो हमेशा इरेशनल ही होता है। यस कि नो? अगर आपका आंसर कुछ और आता है तो ऐसा एग्जाम्पल दीजिए कि रूट अंडर में पॉजिटिव नंबर लिया जाने पर हमको रेशनल आना चाहिए। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे आंसर बोलेंगे कि हमेशा रूट का अंदर अगर पॉजिटिव नंबर रहेगा तो इरेशनल ही आएगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? क्योंकि रूट के अंदर अगर मान लिया फोर ले लिया या फिर थ्री ले लिया तो थ्री तो एक क्या है, एक इरेशनल नंबर है, क्योंकि तीन का पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, इसलिए ये क्या है, इरेशनल नंबर है। लेकिन रूट के अंदर कोई भी पॉजिटिव नंबर, पॉजिटिव का मतलब प्लस में नंबर, और प्लस में कोई भी नंबर ले सकते हैं। It means कि यहाँ पे प्लस में ले लिया फोर, तो प्यारे बच्चों ये भी एक पॉजिटिव नंबर है फोर, लेकिन फोर का स्क्वायर रूट निकलता है कितना आता है टू। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो सवाल बोल रहा था कि are positive square root of positive number is irrational, यानी इरेशनल ही होते हैं। अगर आपको एग्जाम्पल, ऐसा एग्जाम्पल देना है कि रूट, अ, स्क्वायर रूट उसका करने पे हमको रेशनल आए, तो यहाँ पे टू क्या आ रहा है, रेशनल आ रहा है। तो यहाँ पे आंसर यही लिखेंगे इसका आंसर में, जो दूसरा का आंसर है, let us positive Number is one two three four five six seven eight nine E T C etcetera. Now अब आपको क्या करना है, सबका स्क्वायर रूट निकालना है। अगर आप इसको स्क्वायर रूट वन करते हैं तो वन क्या आता है, वन का स्क्वायर रूट वन और वन हो गया रेशनल, ठीक है, रेशनल। फिर वैसे ही आप निकालिएगा रूट टू, तो रूट टू का तो पूरा पूरा स्क्वायर रूट नहीं निकलता है, पॉइंट में आता है, तो ये हो गया irrational. Root three, root three क्या है, इरेशनल। रूट फोर, तो रूट फोर का स्क्वायर रूट कितना, टू, तो टू हो गया rational. Root five, root five का पॉइंट में आता है, तो ये हो गया इरेशनल। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से हम लोग रूट एट या नाइन तक हम लोग दिखा देंगे, तो वहां से ये पता हो जाएगा कि जब रूट के अंदर कोई पॉजिटिव नंबर होता है तो वो रेशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी हो सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे represent root five on number line. प्यारे बच्चों जो तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है वो ये कि हमें रिप्रेजेंट करना है रूट फाइव को नंबर लाइन पे। तो जैसा कि प्यारे बच्चों हम लोग सीखे हुए हैं कि किसी भी रूट के अंदर को कैसे उसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो रिप्रेजेंट करने का तरीका हम लोग सीखे भी हुए हैं। चलिए इसमें आपको हिंट्स कर देते हैं। हालांकि जो रिप्रेजेंट करना है वो पेंसिल का सहायता से करना होता है। आपके पास इंच होना चाहिए, स्केल, चांद होना चाहिए, प्रकाल होना चाहिए। तो आपको क्या करना होता है, पहले यहाँ पे देखिए रूट पांच है, तो आप रूट पांच को कैसे लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, रूट अंडर में चार प्लस एक लिख सकते हैं। और फिर से लिखते हैं रूट अंडर चार को क्या लिख सकते हैं, तो दो का स्क्वायर प्लस एक को क्या लिख सकते हैं, तो एक का स्क्वायर। तो यहां से पता चल रहा है कि एक, एक में दो यूनिट लेना है और एक में एक यूनिट लेना है। प्यारे बच्चों मतलब कि आप सबसे पहले एक नंबर लाइन खींचिएगा, बीच में एक पॉइंट जीरो लेना है, ठीक है, और बराबर बराबर डिस्टेंस पे one two three four five, इधर भी ले लेंगे minus one, minus two, minus three, minus four. यहाँ पे नम, लिख देंगे वन टू, सबका नाम लिख देंगे फोर फाइव, यहाँ लिख देंगे minus one, minus two, minus three, minus four etc, ठीक है। अब करना क्या है, आप देखिए तो हमेशा जो भी डिस्टेंस लिया जाता है वो जीरो से लिया जाता है, यहां से लिया जाता है। तो हमको कितना रखना है, एक्स एक्सिस में टू रखना है। तो आप टू तक नंबर खींच, लाइन खींचेंगे, मोटा लाइन, ये दो तक हो गया। अब ऊपर में कितना लेना है, वन, प्यारे बच्चों, तो टू पे आपको चांद की सहायता से 90 डिग्री का कोण बनाना है, 90 डिग्री का एंगल बिल्कुल सीधा जाता है। यहां से दो ले लिया क्योंकि दो का स्क्वायर होता है चार, तो दो ले लिया और ऊपर में कितना लेना है वन, यानी कि यहां से आप इंच की सहायता से, स्केल की सहायता से नाप लीजिएगा। सपोज that ऊपर में वन यहां आएगा, फिर आपको इसको मिला देना है, इसको मिला के प्यारे बच्चों लिख देना है रूट फाइव। अब रूट फाइव लिखने के बाद प्रकाल की सहायता से इसको यहां तक एक में पेंसिल और जो लोहा वाला पॉइंट है यहां रखकर, पेंसिल वाला पॉइंट यहां रखकर उसको ऐसे नीचे की ओर घुमा देंगे। तो नीचे की ओर घुमाएंगे तो ऐसे बनेगा और यही वाला जो हम लोगों को डिनोट्स करेगा प्यारे बच्चों, वो करेगा रूट फाइव। तो इस तरीके से हम लोग रूट फाइव को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो करना है आपको पेंसिल से करना है। हम चूंकि पेंसिल आपको हिंट्स के तौर पे बता दिए हैं, अगर आपको प्रॉब्लम हो तो पिछले वीडियोज को बिल्कुल फिर से अगेन उसको देखिए, आपको चीजें समझ में आ जाएगी। और प्यारे बच्चों, अगला जो क्वेश्चन रहता है चार नंबर क्वेश्चन है एक्सरसाइज 1.2 में, वो क्वेश्चन काम का नहीं है क्योंकि वहां पे एक एक्सपेरिमेंट है, एक खेल है जो एक रूट को कैसे हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं नंबर लाइन पे, वैसा ही प्रोसेस को दिखाने का प्रयास किया जा रहा है। तो चार नंबर हमारे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसलिए चार नंबर को छोड़िए, वो बनाने वाला क्वेश्चन नहीं है, वो एक तरह का खेल है जो छोटे-छोटे बच्चे एक्सपेरिमेंटल के तौर पे रूट को समझने के लिए, यानी कि स्क्वायर रूट को समझने के लिए, इरेशनल नंबर को समझने के लिए एक खेल खेलते हैं। तो इस तरीके से वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। और प्यारे बच्चों, हम लोगों का एक्सरसाइज NCERT मैथ नाइन्थ क्लास का 1.2 का खत्म हो गया। तो अगले वीडियोस में, अगले क्लास में हम 1.3 चैप्टर के लिए जो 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 चीज जरूरी होगा हम उस बात को बताएंगे और फिर अगले क्लास में पढ़ेंगे। तो आज के क्लास को यहीं तक समाप्त करते हैं। धन्यवाद।